चलिए मेरे दोस्त आज खिलजी वंश को समाप्त करते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं खिलजी वंश का। ये दिल्ली दिल्ली का देख रहे हैं, ठीक है, दिल्ली डायनेस्टी देख रहे हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो दिल्ली डायनेस्टी मतलब Delhi sultanate, गुलाम वंश खत्म हो गया है और खिलजी वंश चलेंगे, ठीक है। तो गुलाम वंश का जो श्रेय था वो पीडीएफ के माध्यम से आपको teligram पे दे दिया गया है। तो चलिए खिलजी वंश का, तो चलिएगा खिलजी वंश का सिर्फ पढ़ते जाएंगे, ऑनलाइनर करते जाएंगे, इसमें कोई डिटेल विटेल की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो चलिएगा खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? तो याद रखिएगा जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी है, याद रखेंगे। तो खिलजी वंश का संस्थापक कौन है? जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी है। खिलजी वंश की स्थापना को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो खिलजी क्रांति के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। तो खिलजी वंश को दूसरा नाम से जाना जाता है, खिलजी क्रांति के नाम से जाना जाता है। खिलजी किस वर्ग के थे? तो खिलजी जो थे सर्वहारा, सर्वहारा वर्ग के थे, याद रखिएगा। पूछता है कि खिलजी किस वर्ग के थे? तो सर्वहारा वर्ग के थे, ठीक है। आगे सवाल है कि किसने कैलगढ़ी मतलब किलो खरी, ठीक है, किलो खरी के राजमहल में अपना राज्याभिषेक किया और उसे अपना राजधानी बनाया? कौन? तो जलालुद्दीन खिलजी ने किया था, याद रखिएगा। जलालुद्दीन खिलजी संस्थापक भी है, ये आप भी जानते हैं। जलालुद्दीन खिलजी ने क्या किया कि कैलीगढ़ में, कैलीगढ़ जो किलो खरी कहते हैं जिसको, कैलीगढ़ को के राजमहल में अपना राज्याभिषेक भी करवाया और जो है कैलीगढ़ को, कैलीगढ़ के जो राजमहल में क्या किया कि उसे अपना राजधानी में बनाया था, याद रखिएगा, ठीक है। कौन बनाया? जलालुद्दीन खिलजी बनाया था। आगे सवाल है कि दीवान ए वकूफ सृजित करने का श्रेय दिल्ली के किस सुल्तान को है? तो याद रखिएगा जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी को है, याद रखेंगे। मतलब दीवान ए वकूफ सृजित करने का श्रेय किसे जाता है? तो जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी का जाता है। आगे चलेंगे, Delhi sultanate का प्रथम शासक कौन था जो हिंदू जनता के प्रति उदार दृष्टिकोण रखता था? तो वो है जलालुद्दीन खिलजी था। तो हिंदू जनता के प्रति अगर उदार प्रवृत्ति का था तो वो था जलालुद्दीन खिलजी, याद रखिएगा। खिलजी वंश का था जो कि Delhi sultanate का प्रथम शासक था माना जाता है, याद रखिएगा, नहीं तो हिंदू के प्रति और कोई नहीं था। आगे चलेंगे, जलालुद्दीन खिलजी की हत्या उसके भतीजे अलाउद्दीन खिलजी ने कब कर दी? तो याद रखिएगा वो बारह सौ छियानवे ईस्वी में कर दिया था। तो बारह सौ छियानवे में कौन किया? अलाउद्दीन खिलजी। मतलब अलाउद्दीन खिलजी का आप आएगा जो कि बहुत ही कहिए कि रफ्तार क्वेश्चन है, जिसमें अलाउद्दीन खिलजी पर फिल्म भी बनी थी पद्मावत, है ना, तो इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम पूछता है इसलिए, क्योंकि बहुत चीज़ करा किया भी था, युद्ध भी किया था, ठीक है। तो चलिए पढ़ेंगे। तो जलालुद्दीन खिलजी की हत्या उसके भतीजी भतीजे अलाउद्दीन खिलजी ने कर दिया था बारह सौ छियानवे में, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम क्या था? तो याद रखिएगा अली गुरशाप्पा नाम था, याद रखिएगा, गुरशाम शप्पा, गुरशप्पा नाम था, याद रखिएगा। ये पूछता है, याद रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी का बचपन का नाम पूछेगा तो अली गुर गुरशप्पा बोलिएगा, ठीक।
अलाउद्दीन खिलजी को दिल्ली के तख्त पर कब राज्याभिषेक किया? तो बारह सौ छियानवे में। कब किया? तो अलाउद्दीन खिलजी जो है अपने चाचा को मार दिया था। मारने के बाद क्या हुआ, कब मारा था? तो बारह सौ छियानवे में ही मार दिया था। तो इसका चाचा का नाम क्या था, जो कि संस्थापक था खिलजी वंश का, जलालुद्दीन खिलजी, उसको मार दिया था और ये बारह सौ छियानवे में ही अपना राज्याभिषेक करवा दिया था। ठीक है, क्लियर, बहुत ईजी था। आगे है कि किसने सिकंदर शाहनी द्वितीय सिकंदर की उपाधि धारण की थी? तो वो सिकंदर जो शाहनी की उपाधि धारण करने वाला या द्वितीय जो है सिकंदर का उपाधि धारण करने वाला अलाउद्दीन खिलजी है। और ये भी, भी एक क्वेश्चन है, आप खुद देख सकते हैं, ये पूछता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए कि सिक्कों पर तारीख लिखने की प्रथा किसने शुरू की? तो याद रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू की। मतलब तारीख जो दिखाता है ना, डेट देखते हैं ना कि उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ, अपने सिक्के पे अभी देखिए होगा सिक्के में, तो उसी जो है कौन चालू किया था? अलाउद्दीन खिलजी किया था। तो सिक्कों पर तारीख लिखने की प्रथा कौन चालू किया? अलाउद्दीन खिलजी, जो कि खिलजी वंश का है, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिए किसने मद निषेध, ठीक है, मद निषेध, जुआ खेलने एवं भांग खाने पर प्रतिबंध लगाया था? तो वो लगाया था अलाउद्दीन खिलजी। देखिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सब चीज़ों पे वो प्रतिबंध लगा दिया था, जैसे मद निषेध मतलब शराब वराब पे, जुआ खेलने पे एवं भांग खाने पे, ये सब पे प्रतिबंध लगाने वाला कौन है? तो अलाउद्दीन खिलजी है। ठीक है, आगे चलेंगे, सिर्फ पढ़ते चल जाऊँगा मेरे दोस्त। ठीक है, जहाँ पे लगेगा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसे बोलूँगा। ठीक है, नुसरत खान ने हिंदू हिजड़े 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 जो मलिक काफूर को कितने में खरीदा था? तो याद रखिएगा वो जो है एक हज़ार दिनार में खरीदा था, याद रखिएगा। तो नुसरत खान ने याद रखिएगा हिंदू हिजड़ा जो मलिक काफूर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मलिक काफूर को कितने में खरीदा था? तो एक हज़ार दिनार में खरीदा था, यह ध्यान रखिएगा। किसे हजार दिनार नाम से जाना जाता है? तो मलिक काफूर को ही जो है कहा, मतलब बोला जाता है हजार दिनार। ठीक है, क्योंकि नुसरत खान ने हिंदू हिजड़ हिजड़े मलिक काफूर को खरीदा था, याद रखिएगा। किसने बारह सौ संतानवे ईस्वी में मलिक काफूर को मलिक ए नायाब बनाया दिया? मतलब कौन बना दिया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने बना दिया था, याद रखिएगा, नायाब बना दिया था। तो बारह सौ संतानवे ईस्वी में मतलब ट्वेल्व नाइन्टी सेवन ईस्वी में मलिक काफूर को मलिक ए नायाब बना दिया कौन? अलाउद्दीन खिलजी ने बना दिया, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि अलाउद्दीन खिलजी के समय मेवाड़ का शासक कौन था? तो राणा रतन सिंह थे, याद रखिएगा। तो मेवाड़ का शासक अगर पूछे तो राणा रतन सिंह थे और अलाउद्दीन के समय में थे। मेवाड़ को जीतने के बाद अलाउद्दीन ने उसका क्या नाम रखा? तो याद रखिएगा खिरज खिरजाबाद रख दिया था। क्या नाम रख दिया था? खिरजाबाद। ठीक है, खिरजाबाद रख दिया था, याद रखिएगा। रतन सिंह से जीत गया था, मेवाड़ को जीत लिया था तो खिरजाबाद कर दिया था, याद रखेंगे।
देखिए अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो रामचंद्र देव थे, याद रखिएगा। तो अलाउद्दीन खिलजी जो आक्रमण किया था उस जो जिस पे देवगिरी पे उस पे शासन जो कर रहे थे वो थे रामचंद्र देव, ठीक है। अमीर खुसरो किसकी दरबारी कवि था? तो अलाउद्दीन खिलजी का ही दरबारी कवि था। और वी वी आई प्रश्न है, याद रखेंगे। तो अमीर खुसरो जो है किसके शासनकाल में रहा? तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। आगे है बाजार नियंत्रण प्रथा लागू कौन किया? तो अलाउद्दीन खिलजी लागू किया था, याद रखिएगा। तो ये सब सवाल वी वी आई प्रश्न है, यहाँ से याद रखिएगा, स्टार लगा दीजिए, स्टार लगा दीजिए, ठीक है। अमीर खुसरो किसका दरबारी था? अलाउद्दीन खिलजी का। बाजार नियंत्रण प्रथा कौन लागू किया? तो अलाउद्दीन खिलजी, याद रखिएगा। यहाँ पे देखिए ये भी स्टार लगा दिए। Delhi sultanate का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिस जिसने अस्थायी सेना रखी? यानी वी वी आई क्वेश्चन है, स्टार लगा दीजिए, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। जामत जामत खां मस्जिद का निर्माण जो है किस सुल्तान ने करवाया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। ये भी स्टार लगा दीजिए मेरे दोस्त। जामत खां मस्जिद एक निर्माण करवाया था जो कि आपको ये अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था, ठीक है। आगे सवाल है कि राज्य संबंधों में उलेमा के दखल का विरोध किस सुल्तान ने किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था, याद रखिएगा। तो देखिए रा, राज्य जो संबंधों में उलेमा के दखल का विरोध, दखल का विरोध अलाउद्दीन खिलजी ने किया था, याद रखिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए आगे बढ़ते हैं। किसने सैन्य शासन के क्षेत्र में दाग मतलब घोड़ों पर दाग जो है एवं हु, हुलिया सैनिक के पहचान का प्रचलन किया? तो वो है अलाउद्दीन खिलजी ने। एकदम स्टार लगा दीजिए इस पर, ठीक है। क्योंकि देखिए सैन्य के मामले में ये जो अलाउद्दीन खिलजी है ना बहुत ही मतलब कहीं कि सतर्क रहता था और व्यवस्था में सैनिक पे ज़्यादा ध्यान देता था। तो सैन्य शासन के क्षेत्र में अगर जो घोड़ा पे दाग होते थे, दाग कहा जाता है घोड़े पर, ठीक है, तो दाग एवं हुलिया, हुलिया जो सैनिक के हुलिया का एक जो होता है ना मुखौटा, हुलिया का पहचान का प्रचलन कौन चालू किया था? अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। चलिएगा, किसने दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन देखा था? तो वो है अमीर खुसरो। ये भी स्टार लगा दीजिए। पूछता है कि देखिए अलाउद्दीन खिलजी के साथ शासन दरबारी का भी था, ये तो आप जानते हैं, और लेकिन सात सुल्तान के शासनकाल में भी रहा था ये अमीर खुसरो। सोचिए मतलब सब मरते गए लेकिन ये अमीर खुसरो रहता गया, याद रखिएगा। इस्लामी वास्तुकला का रत्न किसे कहा जाता है? तो अलाई दरवाज़ा को कहा जाता है, जो कि अलाउद्दीन खिलजी बनवाया था। तो इस्लामी जो है, इस्लामी वास्तुकला का अगर पूछे रत्न किसे कहा जाता है तो अलाई दरवाज़ा को। तो इससे भी स्टार लगा दीजिए। और अगर मेरा हिस्ट्री का जो मॉक टेस्ट दिए होंगे उसमें आपको ये मिला होगा, ठीक है। आगे चलेंगे, अलाई दरवाज़ा किसने बनवाया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया। देखिए ये भी स्टार लगा दीजिए। दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिन्होंने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया था? तो वो प्रयास किया था अलाउद्दीन खिलजी ही किया था, याद रखिएगा। ये भी स्टार लगा दीजिए क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ही हैं जो कि दिल्ली का सुल्तान था, जो कि दक्षिण जो भारत है उस पर जो है दक्षिण भारत को पराजित करने का श्रेय जाता है, मतलब पराजित कर रहा था दक्षिण भारत के राजाओं को, ठीक है। चलिएगा, बहुत प्रयास किया था। चलेंगे Delhi sultanate, याद रखिएगा Delhi sultanate के कौन पहले सुल्तान ने कृषकों के साथ प्रत्यक्ष संबंध स्थापित किया? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी। मतलब प्रत्यक्ष रूप से कृषकों से जो है संबंध बनाया, स्थापित किया, वो कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी। ये भी स्टार लगा दीजिए। भारतीय संगीत न केवल मनुष्य की, मनुष्य को अपितु पशुओं को भी प्रभावित करता है, यह कथन किसका है? तो अमीर खुसरो का है। ये भी स्टार लगा दीजिए मेरे दोस्त, सब स्टार लगा दीजिए क्योंकि ये सब क्वेश्चन पूछ चुका है, ठीक है। अमीर खुसरो बोला था कि संगीत जो है ना सिर्फ मनुष्य को नहीं जानवर को भी प्रभावित कर सकता है। आगे चलेंगे, किस शासक ने मवेशियों पर कर लगाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी लगा दिया था। मवेशी जो पशु पक्षी भी चलाते थे, चराते थे ना, पशुपालन करते थे, उन पे भी लगा दिया गया था। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है मवेशियों पर भी कर लगा दिया था। आगे सवाल है, अलाउद्दीन खिलजी के समय में सराय ए अदल किन वस्तुओं का बाजार था? तो वस्त्र का था, शक्कर का था, जड़ी बूटी का और तेल का था, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे, यह स्टार लगा दीजिए मेरे दोस्त, ये भी स्टार ही लगा दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मवेशियों पर कर लगाने वाला अलाउद्दीन खिलजी का नाम आता है। अलाउद्दीन खिलजी जो था अपने समय में क्या किया कि वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी, तेल, ये सब जो है बाजार खुला था। तो उस बाजार का नाम क्या रखा गया था? सराय ए अदल, ठीक है, याद रखेंगे। आगे देखिए कि अलाउद्दीन खिलजी ने कौन सा दक्षिण जो है दक्षिणी राज्य को खिलजी साम्राज्य में मिलाया था? कौन सा दक्षिण को? तो देवगिरी को। ये दक्षिण का भाग था जो कि ये मिला लिया था अपने राज्य में अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिणी राज्य को, ठीक है, देवगिरी को, जिसमें देवगिरी जो है उसमें कौन था? रामचंद्र थे, तो उसने हरा दिया था अलाउद्दीन खिलजी। सल्तनत काल में सर्वाधिक अस्थायी सेना किसकी थी? तो अलाउद्दीन खिलजी की थी। अस्थायी सेना पर बहुत ध्यान दिया था। सैन्य सेना की जैसे ही बात होगी और Delhi sultanate की बात होगी तो अलाउद्दीन खिलजी को टिक लगा दीजिएगा। आगे सवाल है कि सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण अधिकारी था कौन? तो चौधरी। चौधरी जो होता था सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण जो अधिकारी होते थे उसे चौधरी कहते थे, ठीक है, क्लियर। आगे है कि किसे तूतीय हिंद, ये स्टार लगा दीजिए मेरे दोस्त, तूतीय हिंद भारत का तोता की उपाधि मिली तो अमीर खुसरो को मिला था, याद रखिएगा, अमीर खुसरो को मिला था, एकदम स्टार लगा दीजिए, ठीक है। आगे है कि एक अस्पा, एक अस्पा मतलब एक घोड़ा वाला सैनिक, एक अस्पा मतलब ये भी स्टार लगा दीजिए, ठीक है, क्योंकि ये सब पूछा हुआ है। तो एक अस्पा एक घोड़े वाला सैनिक कहा जाता है, दो अस्पा दो घोड़े वाले सैनिक का प्रारंभ कौन किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी किया था, ठीक है। तो एक अस्पा हो या दो अस्पा की शब्द जैसे ही आएगा अलाउद्दीन खिलजी का नाम हो जाएगा, ठीक है, सैनिक है ये सब।
आगे सवाल है कि सबसे अधिक बार और सर्वाधिक भीषण मंगोल आक्रमण किस सल्तनत कालीन सुल्तान के समय हुआ था? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी के समय। तो इससे भी स्टार लगा दीजिए मेरे तो, क्योंकि देखिए सर्वाधिक मंगोल आक्रमण जो हुआ था और सर्वाधिक सबसे अधिक बार और सर्वाधिक भीषण आक्रमण हुआ था मंगोल का, तो वो जो है किसके काल में? तो अलाउद्दीन खिलजी के काल में, और लड़ा भी था, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे देखिए इसमें भी स्टार लगा दीजिए, क्यों? देखिए अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापति में किसका जो है किसकी मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई थी? तो जफर खां का। मतलब कौन ऐसा सेनापति था जो कि अलाउद्दीन खिलजी का, जो कि प्रसिद्ध था, जो कि मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई थी? तो वो था आपका जफर खां। जफर खां का मृत्यु हो गया था मंगोल से लड़ते हुए, लेकिन मंगोल को कभी जीत नहीं मिली थी, ये जान लीजिए। अलाउद्दीन खिलजी बहुत पहले से सैन्य व्यवस्था पे तगड़ा बनाया था। खड़ी बोली हिंदी, ठीक है, खड़ी बोली हिंदी या आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो अमीर खुसरो को ही माना जाता है, याद रखिएगा। तो ये भी स्टार लगा दीजिए। देखिए खड़ी बोली हिंदी या आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता अगर पूछे तो अमीर खुसरो को याद रखिएगा, ठीक है। आगे सवाल है कि अमीर खुसरो को किस गायन शैली का जन्मदाता माना जाता है? तो कवाली, ठीक है, ये भी स्टार लगा दीजिए। कवाली जो होता है ना, वाली, कवाली गाया जाता है कि नहीं, सुनते हैं ना। तो अमीर खुसरो को जो है कवाली गायन शैली की जन्मदाता माना जाता है। हिंदी गद्य का जन्मदाता भी माना जाता है अमीर खुसरो को, याद रखिएगा, है ना। आगे सवाल है किस सुल्तान ने सैनिक को भू अनुदान के स्थान पर नगद वेतन देने का प्रथा चलाया? वो अलाउद्दीन खिलजी, एकदम स्टार लगा दीजिए, क्योंकि देखिए सैनिक को भू अनुदान देने से मतलब भूमि देने से अच्छा नगद वेतन देना शुरू कर दिया, वो अलाउद्दीन खिलजी किया था। आगे सवाल है किस सुल्तान ने सिकंदर द्वितीय की उपाधि धारण की थी? सिकंदर द्वितीय कहिए, सिकंदर सेन की उपाधि कहिए, या सिकंदर जो है सैनी की उपाधि कहिए धारण करने वाला, या सैनी की, ठीक है, सेन या सैनी की उपाधि कर रही है, तो याद रखिएगा वो है अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। आगे चलें, वन लाइनर था इसलिए फटाफट चलते हैं मेरे दोस्त। और कुछ पढ़िए नहीं, गुलाम वंश, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, ये सब के बारे में पढ़ के चलिए। तुगलक वंश में जो जो इंपॉर्टेंट है, तुगलक वंश, लोधी वंश, ये सब जरूरी है पढ़ना। सैयद वंश पढ़िए चाहे नहीं पढ़िए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये सब पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सबसे क्वेश्चन दो या तीन बन ही जाता है। कोई भी एग्जाम, आप रेलवे के एग्जाम भी दें तो भी मिलेगा, बिहार एसएससी का एग्जाम दें तो भी मिलेगा, बीपीएससी का एग्जाम अगर दे रहे हैं जिनका एसएसटी है उनके लिए भी, स्टेट का जो तैयार करें उनके लिए भी। तो कोई भी एग्जाम में आप जाके देखिए ना कि आप खुद नॉलेज वाले पता करिए, सारा क्वेश्चन पूछता है, तो कहाँ से पूछता है, यही सबसे। तो किस सुल्तान ने के काल में जो है खालिशा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई थी? तो याद रखिएगा वो है अलाउद्दीन खिलजी के समय में। तो खालिशा भूमि जो होता था, यह स्टार लगा दीजिए, तो अलाउद्दीन खिलजी के काल में क्या हुआ, खालिशा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित होती थी, ठीक है, विकसित हुआ था, याद रखिएगा। यहाँ पे बहुत अच्छा स्टार लगा दीजिए। बाजार के अधीक्षक को क्या कहते थे? तो शाहाना ए मंडी कहा जाता था। तो बाजार के जो अधीक्षक होते थे उसे शाहाना ए मंडी कहते थे। मलिक काफूर के बाद कौन शासक बना? तो शहाबुद्दीन उमर बना था।
ठीक है, ये स्टार लगा सकते हैं, नहीं तो नहीं लगा सकते। तो मलिक काफूर के बाद कौन शासक बना? तो याद रखिएगा शहाबुद्दीन उमर बना था, याद रखिएगा। किसने खलीफा के आदेश को नहीं माना था? तो वो मुबारक खिलजी नहीं माना था, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये सिर्फ स्टार लगा दीजिए। पूछता है कि खलीफा के आदेश को नहीं माना था, तो मुबारक खिलजी नहीं माना था। ठीक है, आगे चलेंगे। किस सुल्तान ने एक नया मंत्रालय दीवाने रियासत जिसे वाणिज्य मंत्रालय की स्थापना की, वो है अलाउद्दीन खिलजी किया था। जो भी किया है खिलजी वंश में या Delhi sultanate में, तो सबसे ज़्यादा सैनिक सुधार, भूमिदान के जगह पे वेतन, बहुत सारे जो हैं दक्षिण भारत तरफ जो है आक्रमण करना, मंगोलों से आक्रमण करना, मंगोल से जीतना, ये सब जो है ना सबसे ज़्यादा मंगोल का आक्रमण तो अलाउद्दीन खिलजी के समय। तो ये सारे क्वेश्चन बनता है, इसलिए ये सब अलाउद्दीन खिलजी जो है ना वीवीआई क्वेश्चन बन जाता है, इसलिए ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पे अमीर खुसरो, क्योंकि इसका मुख्य भूमिका है, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी का समय का है, याद रखिएगा। तो देखिए तुगलका नामा की रचनाकार कौन थे? तो अमीर खुसरो थे, याद रखिएगा। ये एकदम स्टार लगा दीजिए। तुगलक नामा का रचनाकार माना जाता है अमीर खुसरो को, क्योंकि तुगलक वंश में भी ये आएंगे, याद रखिएगा। सात बोलते रहे, सात सल्तनत में ये रह चुके हैं। पूछता है कि अमीर खुसरो कितने गए, तो सात एकदम सल्तनत में गुजर चुके हैं, मतलब सात राजा था, याद रखिएगा। मुबारक खिलजी, याद रखिए मुबारक खिलजी ने कौन सी उपाधि धारण की? तो याद रखिएगा अलम इमाम, उल इमाम, खिलाफत उल हल, ये सारे जो है उपाधि धारण किया था, याद रखिएगा। कौन भाई? तो मुबारक खिलजी। ठीक है, मुबारक खिलजी पूछेगा कि मुबारक खिलजी ने कौन कौन उपाधि धारण की, तो अल इमाम, उल इमाम, खिलाफत उल हल, ये सब की उपाधि धारण की थी, याद रखिएगा। आगे चलेंगे। कौन कभी कभी राज दरबार में स्त्रियों का वस्त्र पहनकर आ जाता था? तो मुबारक खिलजी था, याद रखिएगा। ये स्टार लगा दीजिए क्योंकि इधर आजकल ट्रेंडिंग है, वीवीआई क्वेश्चन पूछ रहा है या पूछा भी है। ठीक है, तो कभी कभी जो है ना राज दरबार में क्या करता था कि स्त्रियों का वस्त्र पहनकर आ जाता था, तो वो ये बीमारी जो था मुबारक खिलजी में था। ठीक है, मुबारक खिलजी की हत्या किसने की? तो देखिए मुबारक खिलजी की हत्या जो है खुसरव शाह ने किया था, याद रखिएगा। तो ये पूछता नहीं है लेकिन ये पूछता है, ये स्टार लगा दीजिएगा। ठीक है, खुसरव शाह ने हत्या कर दिया था, याद रखिएगा। अब देखिए खुसरव शाह की हत्या किसने की? भाई खुसरव शाह मुबारक शाह का हत्या कर दिया था, मुबारक खिलजी का। अब खुसरव शाह की हत्या कौन कर दिया? तो गयासुद्दीन तुगलक। अब यहाँ से तुगलक वंश का शुरुआत हो जाएगा। तो गयासुद्दीन तुगलक का जो है कौन किया? खुसरव शाह की हत्या कौन कर दिया? गयासुद्दीन तुगलक ने। खुसरव शाह ने कौन सी उपाधि धारण की थी? भाई अब इसके बारे में जानकारी लीजिए, तो यह स्टार लगा दीजिए, इसमें नहीं जरूरत है। कौन सी उपाधि किया? तो पैगंबर का सेनापति का उपाधि धारण किया था, याद रखिएगा। तो पैगंबर का सेनापति मानता था अपने आप को। यहाँ पे देखिए मार्को पोलो, मार्को पोलो नाम का इटालियन यात्री भारत कब आया? तो बारह सौ अट्ठासी में आया था, बारह सौ अट्ठासी में। ठीक है।
ठीक है, 1288 में, ठीक है, ठीक है, 88 में आया था, क्लियर हो गया। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, स्टार लगा दीजिए क्योंकि पूछता है कि मार्को पोलो नामक एक इटालियन यात्री आया था जो कि 1288 में आया था, ये Delhi sultanate के समय आया था, याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है, Delhi sultanate के काल में आया था, ठीक है। चलिएगा आगे चलेंगे। आगे सवाल है किसने मलिक काफूर को विश्व प्रसिद्ध कोहनूर हीरा प्रदान किया था? तो प्रताप रुद्र देव ने किया था, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा यही सवाल बनता है कि मलिक काफूर जो था बहुत फेमस था उस समय, ठीक है, ये स्टार लगा दीजिए मेरे दोस्त, ठीक है। मलिक काफूर एक हिजड़ा था, ये भी आप जानते हैं। मलिक काफूर को विश्व प्रसिद्ध कोहनूर हीरा प्रदान किया था प्रताप रुद्रदेव ने, ठीक है, किसने? प्रताप रुद्रदेव ने। यहाँ पे देखिए स्टार लगा दीजिए, दिल्ली स्थित सीरी का किला हजार जो है हजार हजार सतून राजमहल का निर्माण का श्रेय किसे जाता है? अलाउद्दीन खिलजी का श्रेय जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये स्टार लगा दीजिएगा। राजमहल जो है, राजमहल कहा जाता है इसे, हजार, हजार सहतून, याद रखिएगा हजार सहतून जो है का निर्माण का श्रेय किसे जाता है? तो अलाउद्दीन खिलजी का जाता है, याद रखिएगा। दिल्ली में स्थित है सीरा, सीरी का किला, ठीक है, सीरी का किला हजार सहतून का निर्माण का श्रेय अलाउद्दीन खिलजी का। ये वीवीआई क्वेश्चन है, ये छोड़िएगा मत, अलाउद्दीन खिलजी की बात है, खिलजी वंश का है, ठीक है। अब ये जो है आपका तुगलक वंश, जो कि आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। और वीवीआई बस यही सब तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और लास्ट में इब्राहिम लोदी, लोदी वंश, सैयद वंश तो उतना नहीं है, याद रखेंगे, और इसे सजाया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा, आपसे अगर मैं सवाल करूं तो बताइएगा सबसे पहले कौन था? गुलाम वंश, ठीक है। दूसरा में कौन आता है बताइएगा, दूसरा में बताइएगा गुलाम वंश के बाद कौन आता है? तो खि-, खिलजी वंश आता है, ठीक है, खिलजी वंश आता है, ठीक है। अब बताइए तीसरा में कौन आता है? तो तुगलक वंश आता है, जो कि ये लंबे समय तक रहेगा, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आपका बताइएगा कौन आता है, बताइएगा। सबसे अंतिम तो आप जानते हैं कि लोधी वंश आता है, है कि नहीं? बता सकते हैं ना, लोधी वंश सबसे अंतिम आता है ना। तो याद रखिएगा सैयद वंश। चौथे में आपको अगर पूछे तो सैयद वंश बताइएगा, ठीक है, सैयद वंश, ये मैं क्लियर करवा दे रहा हूँ, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद लोधी वंश आता है, ठीक है, लोधी वंश, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये ऐसे बनाया गया है, जो कि अब कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली में बनाया गया है, कुतुब मीनार कहाँ बनाया गया है, तो ये सारा मैं एक शॉर्ट वीडियो या इस पर डिटेल करवा दूंगा, क्योंकि वी वी आई क्वेश्चन बनता है। उसके बाद आपका जो है ज्योग्राफी का चलेगा, हमेशा चलेगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाय बाय, टाटा।